प्यारे दोस्तों आज हम अपने देश के एक महत्पून ओशदिये पेड के बारे में बात करें हैं जिसका नाम है नीम भारत देश में नीम एक बहुत बड़ी ओशदिये जिसे कई आजारों सालों से उप्योग किया जा रहा है आज के समय में बहुत से अंगरे जी दवाईया नीम की पत्ती वै उसके पेड से बनती हैं नीम के पेड की हर एक चीज फायदे मंद होती हैं नीम का सुवाद कड़वा होता है लेकिन जितना कड़वा होता है उतना ही जादा फायदे मंद होता है आईए मैं आज आपको नीम के गुण और उसके लाप से अवगत कराती हूँ जिसे आप आसानी से घर में उप्योग कर बहुसी बिमारियों को दूर कर सकते हैं दोस्तों साइद आपको नहीं पता कि भारत से नीम के पत्तों का निर्या 34 देसों में किया जाता है नीम इतना उप्योगी है आज मैं आपको बता रही हूँ नीम के उप्योग दवा के रूप में नीम की पत्ती, लैप्रोसी, आँख की बिमारी, नकसीर, पेट के कीडे, पाचन, भूख की कमी, तोचा के रोक, दिल और खुन की नशों की बिमारी, बुखार, डाइप्टीज, मसूडे, लीवर आधी परेशाने दूर करने में काम में आती है नीम की टहनी, मलेरिया में, पेट या आतों के अलसर में, स्किन, डीजिज, दात और मसूडों की परेशाने आधी में काम में ली जाती है नीम की दातुन का उप्योग, आज भी कई लोग करते हैं, या दातुन बाजार में भी मिलती है इसे दात में प्लाक जमना कम होता है, और मसूडों में सूजन और खूनाना बंद हो जाता है, और मूँ से दुरगंदाना तो बिल्कुल ही बंद हो जाता है प्यारे दोस्तों कीट नासक के रूप में नीम की पत्यों को अलबारी में रखा जाता है ताकि कपड़े कीटों से बचे रहे इन्हें गेऊं या चावल आदी भनने से पहले न्डम या पंप आदी के नीचे बिछाया जाता है ताकि उनमें कीडे ना पड़े खाने पीने में नीम के फूल का उप्योग दक्षिन भारत में मनाई जाने वाले त्योहार उगादी में के समय किया जाता है नीम के फूल और गुड़ खाकर उगादी त्योहार मनाया जाता है नीम के फायदे वाइरस का संकर्मन वाइरस के करण होने वाले चिकन पॉक्स, स्माल पॉक्स यानी चैचक या बोदरी जैसी बिमारियों को फैलने से रोकने में नीम का उप्योग किया जाता है नीम की पत्य को पीस कर लगाने से तौचा पर दूसरी जगए वाइरस नहीं फैलता या हप्लेस जैसे हामनी कारक वाइरस को भी मिटा सकता है चिकन पॉक्स होने पर नीम की पत्या पानी में उबाल कर इस पानी से नाना बहुत लाबदायक होता है इससे तौचा को अरा मिलता है और यह संकरमन अन्यस्थान पर नहीं फैलता हिर्दय की देख बाल नीम की पत्ती पानी में उबाल कर यह पानी पीने से नसों में लचीला पनाता है और इसे हिर्दय का दबाव कम होता है यह हिर्दय की धड़कन नियमित करने में सायक होता है और इस प्रेकार उच रख चाप को कंट्रोल किया जाता है बालो के लिए निम की पत्ती डाल कर उबाला हुआ पानी से सिदोने से डेंडरफ ठीक होता है